असलाम लेकुम, students of 7 class आज हम exercise 2.3 अपने start करने जा रहे हैं इसका first question देखें Put the correct sign greater, less or equal between the following pairs of rational numbers तो students हम इसका first part given है 1 by 2 and 15 over 20 हमने इस fraction को देख कर बताना है कि इन में से कौन सा fraction बढ़ा है और कौन सा fraction इसमें छोटा है इसको solve करने के लिए आप अपनी copies पे 2.3 exercise और complete question लिखने के बाद first part लिख होगे 1 by 2 and 15 over 20 solution लिख के आप पहला fraction लोगे 1 by 2 equal का sign लगा कर आगे आप इसको एक बड़ी line लगा कर 1 by 2 लिख कर दूसरे fraction का जो denominator है नीचे वाला number वो आप लोगे और उस number से इस पूरे fraction को multiply कर दोगे उपर भी और नीचे भी और multiply करने के बाद आपका 21,20 और 22,040 आजाएगा फिर आप दूसरा fraction लोगे 15 over 20 है जो उसको solve करोगे equal का sign लगा कर एक बड़ी line लगा कर इस पूरे fraction को लिख के multiply का sign उपर नीचे डाल के आप पहले fraction में से denominator लोगे 2 है जो और 2 को उपर और नीचे multiply करोगे multiply करके आपका 15,2030,20,2040 आजाएगा ये multiply करने के बाद जो हमारे answers निकले हैं आप इनको यहाँ लिखोगे और compare कर लोगे नीचे नमबर सेम होने की वज़ा से आप जस्ट उपर वाले numbers को numerator को देखोगे जिसका numerator बड़ा है जैसे इसमें 30 है तो ये पूरा fraction भी आपका बड़ा है यहाँ पे आप greater का sign लगा दोगे और जिस fraction का ये answer निकला था 15 over 20 इसकी जगा पे वो fraction लिख दोगे और 20 over 40 के जगा उसका fraction लिख दोगे और ये sign इसी तरह रहेगा मतलब हमें पता चल गया दोनों fractions में से 15 over 20 and 1 by 2 में से 15 over 20 greater है यह आपका इसका answer है next part आप इसका देखें हमें given है minus 2 by 3 and 1 by 6 इन दोनों fractions को compare करने के लिए हमें कुछ भी solution करने की ज़रुएत नहीं है क्योंकि इसको हमें देखकर ही idea हो जाएगा कि negative fraction positive fraction से छोटा होता है तो 1 by 6 बड़ा है minus 2 by 3 छोटा है कभी भी आपको अगर एक fraction negative और एक positive आज जाए आपने हमेशा greater वाले को positive वाले को greater लिख देना है और negative वाले को smaller यह पूरा solution हम तब करेंगे जब हमारे दोनों fraction positive हो या दोनों fraction हमारे negative हो जैसे कि आपके अगले ही question में third में आ गया है minus 1 by 2 minus 1 by 5 and minus 2 by 10 इसमें से आप अगर just minus 2 by 10 को लो और इसको short form में ले आओ two से divide करके तो आपका answer निकलाएगा two को two पे divide किया one आ गया और ten को two पे divide किया five आ गया मतलब दोनों का answer आपका इसको solve करके भी minus 1 by 5 आया है और पहला fraction है ही हमारा minus 1 by 5 था तो मतलब आपका minus 1 by 5 and minus 2 by 10 equal fraction है fourth part जो आपको expression का given है वो है minus 1 by 9 and minus 4 by three अच्छा जैसे मैंने बताया था कि अगर दोनों positive fraction आ जाएं तो आपने ये पूरा solution करना है इसी तरह आपने याद रखने अगर दोनों negative fractions भी आ जाएं तो आपने ये पूरा solution करना होता है minus 1 by 9 आप पहला fraction लो इसको solve करो दूसरे fraction के denominator से इस पूरे को multiply कर लो उपर और नीचे solve करके आपका question निकलेगा answer minus 3 over 27 दूसरे fraction को लोगे उसको आप multiply करोगे पहले के denominator से ये condition है बेटा आपने याद रखने है कि जब भी आपने एक fraction लेना है उसको दूसरे के denominator से multiply करना है उपर और नीचे और जब दूसरे वाला लेना है तो उसको पहले के denominator से उपर और नीचे multiply करना है multiply करके आपका इसका answer निकलेगा minus 36 over 27 अब आप इन answers को compare करोगे और positive में जैसे आपको देख के पता चल गया था कि 30 बढ़ा है 20 से यहां भी आपने उपर वाले दोनों numbers देखने है minus 3 और minus 36 है और आपने हमेशा याद रखना है कि negative numbers जितनी value उनकी कम हो वो actually बड़े होते हैं और जिनकी value बढ़ती जाती है वो number हमारे decrease होते जाते हैं चोटे होते जाते हैं इसमें minus 3 हमारा बढ़ा है minus 36 हमारा चोटा है तो minus 3 था answer हमारा 1 over 9 वाले fraction का minus 36 हमारा answer था minus 4 over 3 fraction का मतलब हमें पता चल गया minus 1 by 9 fraction minus 4 by 3 fraction से बड़ी है आपके इस first question के total 12 part है पहले चार आपको मैंने solve करवा दिये हैं बिल्कुल इसी तरीके से आपने दोनो positive या दोनो negative fractions को लेकर इसी तरह solve करके greater or less की पहचान करनी है और अगर एक positive एक negative आ जाए जैसे के ये six वाले में है तो आपने just positive वाले को लिख देना है के ये greater है अमीद है आप इसकी समझ आ गई होगी आज आप इतना ही करोगे copies पे इतना ही सीखोगे मुझसे अपना home अग्जूर शेयर करिएगा इन्शाला आगे हम कल करेंगे ओके स्ट्रेंज अला हाफिज